Hello everyone, welcome back to Crash Biology and this is your educator Deeksha Dubey. तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी BSc 5th semester botany का जो पेपर फर्स्ट है उसकी unit 1। उसमें हमें प्लांट वाटर रिलेशन पढ़ना है, जिसमें हमें देखना है प्लांट वाटर रिलेशन में water potential, transpiration, factors affecting transpiration, ये सारे टॉपिक्स हम डिस्कस कर चुके हैं अपने syllabus में। अगर आपने वो syllabus नहीं देखा है तो आपको वो लेक्चर मिल जाएगा चैनल पे और मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी। तो आप सबसे पहले ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले भी syllabus देख लीजिए और फिर इसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे। और इस चैनल पे हम अपना syllabus पूरा कंटिन्यू करेंगे, 5th semester के बोथ द पेपर्स हम इस पे कंटिन्यू करेंगे। तो इस वाले पेपर में हमें पढ़ना है बायोकेमिस्ट्री और जो प्लांट फिजियोलॉजी है वो। तो इस पेपर का नाम है, पेपर, अ, कोर्स टाइटल है प्लांट फिजियोलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री। तो उसमें सबसे पहले प्लांट फिजियोलॉजी की यूनिट्स हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो उसमें जो फर्स्ट यूनिट है उसमें सबसे पहला टॉपिक है water potential. तो water potential आज स्टार्ट करेंगे। एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, बहुत अच्छी इसमें हमें इंफॉर्मेशन मिलेगी प्लांट वाटर रिलेशन में। तो उसमें सबसे पहला टॉपिक तो जो दिया हुआ है वो हमें पता करना है कि वाटर की इम्पोर्टेंस क्या है। तो वो तो हम सिंपली जानते हैं कि वाटर कितना इम्पोर्टेंट है प्लांट्स के लिए। अगर वाटर नहीं होगा तो हम प्लांट अपना फूड प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे, और फूड प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, और अगर प्लांट्स नहीं होंगे तो अर्थ पे कोई भी लाइफ फॉर्म नहीं होगा। तो वाटर प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनकी सारी एक्टिविटीज़ के लिए वाटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो अब water potential स्टार्ट करेंगे। तो water potential का हिंदी मतलब होता है जल क्षमता। हमने इसको हिंदी में क्या पढ़ते हैं, हम इसको जल क्षमता पढ़ते हैं। तो जल क्षमता से हमें क्या समझ में आता है कि जल की क्षमता क्या है, कि वो किधर से किस तरफ कितना फ्लो कर पाएगा, उसकी क्षमता क्या है। तो ये अभी हम डिटेल में देखेंगे, थोड़ा इंट्रो देखा हमने, अभी डिटेल में देखेंगे कि क्या होता है जल क्षमता से मतलब, water potential से मतलब क्या होता है। तो चलो स्टार्ट करेंगे। The chemical potential is the free energy per mole of any substance in a chemical system. तो सबसे पहले पोटेंशियल वर्ड का मतलब जानेंगे हम। तो जो केमिकल पोटेंशियल होता है उसका मतलब होता है कि जो फ्री एनर्जी है पर मोल किसी भी सब्सटेंस में, केमिकल सिस्टम में, उसको हम केमिकल पोटेंशियल कहते हैं। जो फ्री एनर्जी होती है पर मोल पे किसी भी सब्सटेंस में, एक केमिकल सिस्टम में, उसको क्या बोलते हैं, केमिकल पोटेंशियल बोलते हैं। तो उसी केमिकल पोटेंशियल को हमें यहाँ पे यूज करना है, केमिकल पोटेंशियल को यहाँ पे हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट पैरा देखते हैं। Therefore the chemical potential of a substance under conditions of constant pressure and temperature depends on the number of molecules of substance that is present. तो जो भी केमिकल पोटेंशियल है किसी भी सब्सटेंस का जो कि कांस्टेंट प्रेशर और टेम्परेचर की कंडीशंस में, वो किस पे डिपेंड करता है कि उस सब्सटेंस में कितने मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, उस सब्सटेंस में कितने मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं। तो ये हो गया पोटेंशियल, मतलब क्षमता, पोटेंशियल होता है किसी भी सिस्टम में, केमिकल सिस्टम में फ्री एनर्जी उसको हम पोटेंशियल बोलते हैं। तो डेफिनेशन देखेंगे, एक प्रॉपर डेफिनेशन water potential की। Water potential जिसको हिंदी में जल क्षमता कहते हैं, is a tool which indicates the water status in plant cells, that is the potential of water to flow. Water potential एक ऐसा टूल है जो क्या इंडिकेट करता है, वाटर स्टेटस इंडिकेट करता है प्लांट सेल्स में, मतलब वाटर का पोटेंशियल बताता है, वाटर की जो जल की जो क्षमता होती है कि वो कितना फ्लो कर सकता है, जो सेल्स के अंदर उसका फ्लो क्या है, क्या स्टेटस है वाटर का, वो इंडिकेट किया जाता है water potential के द्वारा। तो यह water potential की एक डेफिनेशन है। थोड़ा केमिकल वे में एक प्रॉपर डेफिनेशन देखते हैं। It is defined as the difference between free energy of water molecules in pure water and the energy of water in any other systems like the solution और प्योर टिश्यूज। तो जो water potential है वो डिफाइन किया जाता है जो फ्री एनर्जी होती है वाटर मॉलिक्यूल्स की किसी भी प्योर वाटर में, और जो फ्री एनर्जी होती है वाटर की किसी भी सब्सटेंस में, किसी भी सॉल्यूशन में या प्योर टिश्यूज़ में। जैसे प्योर टिश्यूज़ में केवल वाटर तो नहीं होता, वहाँ पे कई सारे सॉल्यूट्स भी प्रेजेंट होते हैं सॉल्यूशंस के साथ साथ, तो वो उसको हम साथ साथ में जब देखते हैं तो उनका डिफरेंस जो प्योर वाटर का water potential है, जो वाटर प्योर वाटर की जो फ्री एनर्जी है वो, और जो किसी भी सॉल्यूशन की फ्री एनर्जी है वो, उनका जो डिफरेंस होगा उसको पोटेंशियल, water potential कहते हैं। ठीक है, ये समझ में आ गया। तो हमें water potential जानने के लिए एक रेफरेंस चाहिए, तो पहले हम प्योर वाटर का फ्री एनर्जी या water potential चेक करेंगे, फिर ये सेकंड वाटर प्लस किसी भी सॉल्यूट जो जिसमें ऐसे सिस्टम में, ऐसे सॉल्यूशन में जिसमें कई सारे सॉल्यूशन हो, तो वो ऑब्स्टिकल्स पैदा करेंगे वाटर को फ्लो करने में, तो उनकी एनर्जी में चेंज आएगा, तो वो चेंज और ये प्योर वाटर की फ्री एनर्जी, इनका जो डिफरेंस है उसको water potential कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया water potential क्या होता है। अब water potential को इंडिकेट किया जाता है साई के द्वारा, एक सिंबल है, ग्रीक वर्ड है, ग्रीक वर्ड साई, उससे रिप्रेजेंट किया जाता है psi. The potential energy of water is called water potential, simply ये समझ में आ गया होगा। और ये भी सेम डेफिनेशन है, ये थोड़ा इसमें आपको फॉर्मूलाज वगैरह ज़्यादा देखने को मिलेंगे, तो वो आपके लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको मैंने सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ा दी हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग है measurement unit of water potential. Water potential की मेजरमेंट यूनिट क्या है? पास्कल। इसमें प्रेशर का यूज होता है तो pascal. The direction in which water will move from one cell to another cell depends on water potential in two regions. तो वो डायरेक्शन जिसपे, जिसमें फ्लो करेगा वाटर वो किस पे डिपेंड करती है? The direction in which water will move from one cell to another cell depends on the water potential. किसी भी सेल में water potential पे डिपेंड करती है कि किस डायरेक्शन में वाटर का फ्लो होगा, दो रीजन्स के बीच में किस तरफ पानी का फ्लो होगा वो डिसाइड किया जाता है water potential के द्वारा। अभी ये सेल है, ये सेल है, ये तीन सेल है। अब ये पानी इस तरफ जाएगा या इस तरफ, ये डिसाइड किया जाएगा किसके द्वारा, water potential के द्वारा, उस सिस्टम के water potential के द्वारा, ठीक है। Next, factors affecting the water potential. Water potential को कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं ये भी देख लेते हैं हम। अमाउंट ऑफ सॉल्यूट्स, सॉल्यूट्स का अमाउंट, सबसे पहले कितने सॉल्यूट्स हैं, किस कंसंट्रेशन में है, क्या कंसंट्रेशन है। जैसे अभी हमने बताया था आपको कि सॉल्यूशन अगर है तो उसमें सॉल्यूट्स भी प्रेजेंट होंगे तो वो ऑब्स्टेकल पैदा करेंगे किसी भी सिस्टम में, किसी भी मॉलिक्यूल को फ्लो करने के लिए। तो अमाउंट ऑफ सॉल्यूट वो अफेक्ट करता है water potential को। एक्सटर्नल प्रेशर क्या है और ग्रेविटी अफेक्ट करती है water potential को। तो ये फैक्टर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान रखना, ऑब्जेक्टिव में पूछे जा सकते हैं। Next, water potential of pure water at atmospheric pressure comes equal to zero. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि water potential जीरो होता है किसी भी प्योर वाटर का, किसी भी प्योर वाटर एटमॉस्फेरिक प्रेशर में जीरो के इक्वल होता है water potential प्योर वाटर का, ठीक है। When solutes are added the value of water potential decreases. तो इसके साथ साथ जब सॉल्यूट्स ऐड किए जाते हैं तो water potential की वैल्यू डिक्रीज होती जाती है, कम होती जाती है, ठीक है। Water potential की वैल्यू डिक्रीज होगी जब सॉल्यूट ऐड होंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है, ये तो समझाया था आपको डेफिनेशन में। Example, 0.1 molar solution containing any solute has water potential of 2.3 bars. The value of water potential of solution is lower than that of pure water. तो जो प्योर वाटर होगा उसकी जो भी water potential होगा वो जीरो होगा, तो zero minus zero point one sorry zero point one molar solution है उसमें water potential है टू पॉइंट थ्री बार, तो value of water potential of solution is lower, pure water से लोअर होगी वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, आपको समझ में आ रहे होंगे। Next, for solution such as contents of cells water potential psi W can be calculated by adding internal factors like gravity potential psi G, solute potential psi S and pressure potential psi P. तो साई वाटर, ये water potential होगा किसी भी सॉल्यूशन का, ये किस तरह से निकाला जा सकता है, इसको कैलकुलेट किया जा सकता है ग्रेविटी पोटेंशियल, सॉलिड पोटेंशियल और प्रेशर पोटेंशियल को ऐड करके। अब इन तीनों को हम अभी देखते हैं कि इनको, इनकी डेफिनेशन क्या है, ग्रेविटी पोटेंशियल, सॉलिड पोटेंशियल और प्रेशर पोटेंशियल की। तो सबसे पहले देखते हैं gravity potential psi G. It is the component of water potential influenced by the effect of gravity on the water potential. तो ये water potential का कंपोनेंट है जो कि इन्फ्लुएंस किया जाता है किसके द्वारा, ग्रेविटी के इफेक्ट के द्वारा water potential पर। तो ये ग्रेविटी पोटेंशियल हो गया। नेक्स्ट सॉल्यूट पोटेंशियल, इसको साई एस के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है या इसको ऑस्मोटिक पोटेंशियल भी बोलते हैं। It is the amount amount by which the water potential is reduced as a result of presence of solutes. तो ये क्या होता है, ये होता है हमारा जो अमाउंट है water potential का, वो किस तरह से कम हुआ है प्रेजेंस ऑफ सॉल्यूट्स की वजह से, तो उसको सॉल्यूट पोटेंशियल कहा जाता है। अभी आपको बताया था प्रेजेंस ऑफ सॉल्यूट्स कम करता है water potential को। नेक्स्ट प्रेशर पोटेंशियल, जिसको साई पी के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। It is positive in contrast to negative value of water potential and solute potential and operates in plant cell in the form of wall pressure. ये पॉजिटिव होता है नेगेटिव वैल्यू जो होती है water potential की उसके कॉन्ट्रास्ट में और सॉल्यूट पोटेंशियल की, और प्लांट सेल में ऑपरेट करता है वॉल प्रेशर के फॉर्म में, ठीक है, इसको प्रेशर पोटेंशियल बोलते हैं। Pure water bears highest value of water potential, that is zero. When solute is added to the water, the, the value of water potential is lowered. Thus all solutions are with negative water potential. तो ये लास्ट में एक इम्पोर्टेंट नोट दिया गया है आपके लिए, ये इसको ध्यान रखना कि जो प्योर वाटर है उसकी highest value of water potential होती है जो कि जीरो होती है, ठीक है। जब सॉल्यूट उसमें ऐड किए जाते हैं धीरे धीरे तो उसका वा-, जो water potential है उसकी वैल्यू लोअर होगी, कम होती जाएगी। जो सॉल्यूशन होंगे वाटर, प्योर वाटर के कॉन्ट्रास्ट में उनकी water potential, अ, निगेटिव होगी, कम होगी, ठीक है। Thus all the solutions are with negative water potential value, ठीक है, निगेटिव water potential वैल्यू होंगी सारे सॉल्यूशंस की। तो ये इतनी आपको चीज़ें समझ आ गई होंगी आज water potential के रिगार्डिंग। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था water potential का, ध्यान रखना, ध्यान से पढ़ना, काफ़ी क्वेश्चंस इस, अ, टॉपिक से पूछे जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे अपना ट्रांसपायरेशन। आप चैनल के साथ साथ जुड़े रहिए। अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम देखा है वीडियो को तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। आपके सारे डाउट्स भी क्लियर किए जाएंगे यहाँ पे, कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। इसके अलावा आप अपने जो भी टॉपिक्स बताते चलेंगे हम वो आपको साथ में कवर कराते चलेंगे। अब हम स्टार्ट करेंगे BSc 5th semester का syllabus, जो कि आज हमने इसकी फर्स्ट वीडियो देखी। अब नेक्स्ट हम दोनों पेपर्स इसी तरह से कंटिन्यू करते जाएंगे, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना, लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। कमेंट्स में ज़रूर बताना कैसी लगी वीडियो, ये मस्ट है आपको बताना, प्लीज़ बता देना। Thanks for watching.